Hello learners, welcome to my channel Enlighten Knowledge. आज हम स्टडी करने जा रहे हैं Hicksian concept of consumer surplus. हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था कि मार्शल ने क्या कंसेप्ट दिया है Consumer Surplus को मेजर करने के लिए। अब हम पढ़ेंगे कि Hicks ने क्या कंसेप्ट दिया है, या इसका दूसरा नाम ये भी है कि measurement of consumer surplus with the help of Indifference Curve, क्योंकि जो Indifference Curve का कंसेप्ट है वो Hicks ने ही दिया था, तो Consumer Surplus भी उसने क्या है Indifference Curve की हेल्प से ही मेजर किया है। तो IC Concept इसमें लागू होता है, मतलब Indifference Curve का कंसेप्ट इसमें होता है। Hicksian concept of consumer surplus, या जिसे हम कह सकते हैं कि measurement करना Consumer Surplus को with the help of Indifference Curve. तो प्रोफेसर Hicks ने अपनी बुक Value and Capital, जो उनकी बहुत फेमस बुक है Value and Capital, उसमें इन्होंने अटैम्प्ट किया है कि Consumer Surplus को हम लोग Indifference Curve, कर्व की हेल्प से कैसे ढूंढ सकते हैं। और इसमें वो लेकर क्या चला है कि वो income लेकर चला है कंज्यूमर की, उसके अकॉर्डिंग वो price line बनाएगा। और हमने जो कंडीशंस पढ़ी हैं, कंज्यूमर इक्विलिब्रियम कहाँ पर होता है, जहाँ पे price line टेंजेंट हो जाती है Indifference Curve के, तो ये सारा कुछ कंसेप्ट इसमें स्टडी किया जाएगा। तो ये आपका बता रखा है कि income और price line को शो करवाते हुए हम Consumer Surplus को ढूंढेंगे। तो अब यहाँ पे सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ यही है कि आप ध्यान से इसके कर्व्स बनाना सीख लो, कि जो इसका थोड़ा सा कंसेप्ट है वो income पर बेस्ड है Consumer Surplus की हेल्प से। तो ध्यान से आप लोग इसको कर्व को बनाना। तो जो नीचे है एक्स एक्सिस पे, वहाँ पे क्वांटिटी ली गई है, यहाँ पे हम क्या ले लेते हैं, number of ice creams, ice creams की क्वांटिटी ली गई है। और जो वाई एक्सिस है वहाँ पे आपकी ली गई है मनी income. यहाँ पे रियल income की बात नहीं की गई, मनी income की बात की गई है। रियल और मनी income में फ़र्क होता है। ये भी कंसेप्ट मैंने आपको समझा रखा है जब हमने सब्सटीट्यूट वाला टॉपिक किया था Indifference Curve में। तो अब देख लीजिए करना क्या है। Suppose income of consumer is O M, ये यहाँ पर सारा कुछ लिखा गया है, जो भी डिटेल इसमें बताई गई होगी। तो हम क्या मान लेते हैं, ये हमारा ओ पॉइंट है और ये हम मनी income मान लेते हैं ओ एम। ये सपोज किया गया है, सपोज income क्या है कंज्यूमर की, ओ एम है, और इस income को लेते हुए वो क्या है, ओ एन क्वांटिटी ले रहा है। ये उसकी income है, ऊपर की तरफ लेनी है, ये ले ली हमने ओ एन क्वांटिटी, मतलब ओ एन क्वांटिटी वो ले रहा है अपनी पूरी की पूरी income को लेते हुए। और अब अगर आपको बताया गया हो कि स्लोप ढूंढो, स्लोप ऑफ price line, ये आपकी price line ही बन गई है। इसका स्लोप कैसे ढूंढा जाता है कि ये क्वांटिटी जो आपने वाई एक्सिस पे ली है O M by O N, ये इसका क्या हो जाएगा, स्लोप हो जाएगा आपकी price line का। ये यहाँ पर दे दिया गया है O M by O N. तो price line टेंजेंट होगी। अब हमें क्या करना है, एक price line को ड्रॉ करवाना है जो टेंजेंट होकर जाए आई सी को।
ये हम बना लेते हैं जो इसको टच करके जाए, और इसको नाम दे देते हैं आई सी टू का। ये हमारी Indifference Curve है, ये क्या बन रही है, convex to the point of origin. तो इस पॉइंट पे अब हम देखेंगे कि अब एक कंज्यूमर कितनी क्वांटिटी ले सकता है, यहाँ पर निकाल लेते हैं। ओ क्यू क्वांटिटी ले सकता है कितनी income से, एम ए से। अब आपको ओ ए नहीं लेना, अब आपको ऊपर से लेना है, एम ए लेना है। ये मनी income की बात की गई है, मतलब ये वाला पार्ट स्पेंड करते हुए एम ए पार्ट उसने स्पेंड किया है ओ क्यू क्वांटिटी लेने के लिए, ऊपर से मेज़र करेंगे। ये तो हो गया कि जहाँ पर हम लेकर चलते हैं कि ओ क्यू क्वांटिटी हम कितनी मनी income को खर्च करते हुए ले रहे हैं, एम ए मनी income को। अब Consumer Surplus कैसे, कैसे ढूंढना है। सपोज करो कि कंज्यूमर को प्राइस पता ही नहीं है आइसक्रीम का, कि उसको नहीं पता कि मैं एम ए क्वांटिटी मतलब एम ए मनी income लेते हुए ओ क्यू क्वांटिटी खरीद सकता हूँ। उसे सिर्फ इतना पता है कि उसे ओ क्यू क्वांटिटी बाय करनी है, लेकिन उसको प्राइस नहीं पता। तो अब हम देखेंगे कि कितना वो विलिंग है पे करने के लिए। तो वो अब कैसे बनानी है, क्योंकि अब इसको प्राइस के बारे में बिल्कुल नहीं पता, तो हम जो एक Indifference Curve ड्रॉ करवाएंगे ना, वो आपकी एम से ड्रॉ होगी, क्योंकि विलिंग टू बाय है। विलिंग टू बाय करना है तो एम से एक Indifference Curve ड्रॉ होगी। ये आपकी बन गई है आई सी वन कर्व। अब ये क्या शो कर रही है, देखो इसने कहाँ पे ओ क्यू क्वांटिटी अब हमें लेनी है, ये हमारी ओ क्यू क्वांटिटी है, ठीक है। He is, he is willing to buy this much amount. देखो ना, जब उसको प्राइस नहीं पता है तो वो M B money income spend करने को तैयार है, एम बी जो कि क्या है, एम ए से ज़्यादा है ना, एम बी। एम ए में उसको ओ क्यू क्वांटिटी मिल रही है, but he is willing to buy at M B money income. M B money income को खर्च करते हुए वो ओ क्यू क्वांटिटी खरीदना चाहता है, he is willing to buy. तो ये हमें कैसे निकालना है, एम पॉइंट से आपको आई सी वन को ड्रॉ करवाना है। अब हमें यहाँ से बिल्कुल क्लियर हो चुका है कि कंज्यूमर का सरप्लस कितना निकला, ये ए बी, यही चीज़ है। Consumer surplus कैसे ढूंढते हैं, Consumer Surplus किसके इक्वल आ जाएगा, what he is willing to buy, he is willing to spend money M B, लेकिन एक्चुअली मनी कितनी है, एम ए है, ठीक है। तो एम बी में से एम ए को माइनस करवा दो, क्या निकल जाएगा, ए बी निकल जाएगा। तो ए बी क्या है, कंज्यूमर का सरप्लस है। तो उसने आई सी की हेल्प से Consumer Surplus को ढूंढने की कोशिश की है कि अगर कंज्यूमर को पता नहीं है कि क्या मार्केट में प्राइस चल रहा, चल रहा है और वो ओ क्यू क्वांटिटी ही खरीदना चाहता है, तो he is willing to buy M B of that. लेकिन बाद में उसको वही चीज़ कितने में मिल जाती है, एम ए क्वांटिटी में, क्योंकि एक्चुअली तो एम ए है ना, एम ए लग रहा है जहाँ पे उसको कंज्यूमर का ये देखो इक्विलिब्रियम है ओ क्यू क्वांटिटी पे।
तो एम बी में से एम ए को माइनस करवा देंगे और जो हमारे पास ए बी आ जाएगा, मतलब उतनी ए बी क्या है, अमाउंट ऑफ मनी, उसका कंज्यूमर का सरप्लस निकल जाएगा। तो ये कंसेप्ट आई होप आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगर कोई भी डाउट हुआ तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर मुझसे कंटेक्ट करना चाहते हैं तो आप मेरे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं, फॉलो कीजिए, और कोई भी मैसेज या कोई भी डाउट हो तो आप मुझे वहाँ पे कंटेक्ट कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आई होप आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो पसंद आई हो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, like share and comment and press the bell icon, ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you.